हम और आप दिगंबर जैनाचार्य श्री पूज्यपाद स्वामी विरचित जैनेन्द्र व्याकरण जैनेन्द्र महावृत्ति का अध्ययन कर रहे हैं। इस जैनेन्द्र महावृत्ति के अध्ययन में सर्वप्रथम हमने अची को यण सूत्र के माध्यम से यण संधि को जाना, उसके बाद एचो यवा यावाह सूत्र के माध्यम से अयादि संधि को जाना, आदेप सूत्र के माध्यम से गुण संधि को जाना, एचएप सूत्र के माध्यम से वृद्धि संधि को जाना, उसके बाद पर रूप संधि। अब यहाँ पर दीर्घ संधि आपके बीच में रखी जाती है। परस्पर में सवर्ण संज्ञक, जिसको स्वसंज्ञक कहा जाता है, ऐसे वर्णों के आने पर दीर्घ संधि बनती है। उस दीर्घ संधि की चर्चा आचार्य भगवंत प्रारंभ कर रहे हैं। हमारे सामने स्थिति है लोक धन अग्रम, कवि धन इंद्राह, मधुधन उदकम, पितृधन ऋषवाह। ये हमारे सामने स्थितियां हैं। अब हम सर्वप्रथम लोक में रहने वाला जो आकार है, जो अवर्ण के अंतर्गत आता है, और अग्रम के साथ पूर्व रहने वाला जो आकार है वो अच प्रत्याहार के अंतर्गत आता है। इसी प्रकार से कवि ई और इंद्रा, जो कवि की ई है वह एक प्रत्याहार के अंतर्गत आता है, और सामने रहने वाली इंद्र का जो ई है वह अच प्रत्याहार के अंतर्गत। शेष मधु धन उदकम पितृधन ऋषवाह, ये एक प्रत्याहार के सामने अच प्रत्याहार है।
तो सर्वप्रथम लोकधन अग्रम, इस लोकधन अग्रम में सबसे पहला सूत्र हमारे बीच में आता है आदेप। आदेप सूत्र कहता है कि अवर्ण के बाद अच प्रत्याहार के होने पर दोनों के स्थान पर एक एप रूप आदेश होता है। एप का मतलब होता है गुण। ऐसा सूत्र ने हमारे बीच में चर्चाएं की। उसके बाद हमारे सूत्र में हमारे पास सूत्र आचार्य भगवान कहते हैं स्वे को दी। स्व माने स्वसंज्ञक, जो अक प्रत्याहार है वे अक प्रत्याहार के सामने अक प्रत्याहार होता है, यानी कि अवर्ण के सामने अवर्ण, इवर्ण के सामने इवर्ण, उवर्ण के सामने उवर्ण, रिवर्ण के सामने रिवर्ण और लिवर्ण के सामने लिवर्ण, इनके होने पर स्वसंज्ञा कहलाती है। और स्वसंज्ञा के होने पर परस्पर में दोनों को एक दी रूप आदेश हो जाता है। दी माने दीर्घ। स्वे के सामने अवग्रह खंडाकार का चिन्ह था जो पीडीएफ फाइल में नहीं है, तो स्वे अकह दी अर्थात स्वे स्वसंज्ञक अक प्रत्याहार के होने पर, माने पूर्व में जो भी हो वे स्वसंज्ञक हो। स्वसंज्ञक का मतलब है अक प्रत्याहार के अंतर्गत कोई वर्ण, और सामने भी अक प्रत्याहार से संबंधित स्वसंज्ञक वर्ण के होने पर परस्पर में दी अर्थात दीर्घ रूप एक आदेश होता है। अकहा स्वे अचि परे पूर्व परयोः एको दीर्घ भवति। अकहा स्वसंज्ञक अक प्रत्याहार के होने पर पूर्व और परयोः, पूर्व माने पहले वाला, पर माने सामने वाला, इन दोनों के स्थान पर एक दीर्घ रूप आदेश होता है। तो जो लोक का आ और अग्रम का आ है, ये दोनों मिलकर के दीर्घ आ को प्राप्त हो जाएंगे। अज्झीनम परेण संयोज्यम, वह काम में जाके मिल जाएगा तो बनेगा लोकाग्रम। ये प्रथम स्वे को दी सूत्र के माध्यम की सिद्धि हमारे बीच सिद्ध होती है। अगली व्यवस्था हमारे बीच में है कवि धन इंद्रा।
यहाँ पर आदेश सूत्र नहीं लग सकता है, क्योंकि आदेश सूत्र कहता है कि अवर्ण पूर्व में हो और अच सामने हो। अब यहाँ पर अच सामने तो है, लेकिन पूर्व में अवर्ण नहीं है, परंतु यहाँ पर सूत्र लगेगा अची को यण, अर्थात पूर्व में एक प्रत्याहार हो, सामने अच प्रत्याहार के होने पर एक प्रत्याहार के स्थान पर यण आदेश होता है। अब यण आदेश की प्राप्ति यहाँ पर है क्योंकि पूर्व में एक प्रत्याहार है और सामने अच प्रत्याहार है, तो यहाँ पर अची को यण सूत्र की प्राप्ति होने पर आचार्य भगवंत कहते हैं स्वे को दी ही, स्वसंज्ञक अक प्रत्याहार के होने पर दोनों के स्थान पर एक दीर्घ रूप आदेश होता है। तो यहाँ पर कवि का में रहने वाली जो ई है और इंद्र का जो ई है, दोनों के स्थान पर एक दीर्घ रूप एक आदेश हो जाएगा, तो बन जाएगा कवींद्राह। फिर मधुधन उदकम, यहाँ पर भी उवर्ण पूर्व में है, यानी कि अक प्रत्या एक प्रत्याहार है और सामने अच है, परंतु यहाँ पर स्वसंज्ञक उ उवर्ण उदक उ उवर्ण है, तो यहाँ पर भी स्वे को दी सूत्र के माध्यम से दोनों के स्थान पर एक दीर्घ रूप आदेश हो जाएगा। फिर आगे पितृधन ऋषवाहा, यहाँ पर भी अक प्रत्याहार के अंतर्गत स्व संज्ञक वर्ण के होने पर अची को यण सूत्र की प्राप्ति के बाद सूत्र लगता है स्वे को दी। स्वसंज्ञक अक प्रत्याहार के होने पर दोनों के स्थान पर एक दीर्घ रूप आदेश होता है, तो यहाँ पर बन जाएगा पितृ ऋषवाहा। ये हमारे को चारों प्रयोग सिद्ध होते हैं। अब यहाँ पर एक विशेष बात याद रखनी है, स्मरण करनी है कि यहाँ पर जो पांचवा वर्ण लिरी है, उस लिरी वर्ण के बारे में आचार्य भगवंत ने कहा कि लिरी दीर्घ से अभावा, लिरी धी अभावः, अर्थात लिरी में दीर्घ नहीं होता है। अब जब लिरी में दीर्घ नहीं होता है तो उसको दी संज्ञा या दी संज्ञा करने के लिए यहाँ पर उदाहरण भी हमारे बीच आचार्य भगवंत ने नहीं रखा है। परंतु कातंत्र रूप माला का जब अध्ययन करते हैं तो वहां पर आचार्य भगवंत पूर्वो ह्रस्वः परो दीर्घः कहकर जो समान संज्ञक वर्ण है उन समान संज्ञक वर्णों में ह्रस्व और दीर्घ का उल्लेख करते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। स्वे को दी इस सूत्र के माध्यम से दीर्घ संधि होने पर अब आगे वैकल्पिक रूप हमारे बीच में क्या उत्पन्न होते हैं ये आचार्य भगवंत हमें दर्शा रहे हैं। थोड़ा सा आगे हम बढ़ते हैं, हमारी फाइल आगे बढ़ती है और आगे बढ़ते हुए अब हमारे बीच में अन्य विषय आ रहा है जिसको कहते हैं पूर्व रूप, पूर्व संधि, अर्थात पूर्व रूप संधि अब हमारे बीच में यहाँ पर आ रही है। हमारे बीच में स्थिति है मुने धन अनघ, साधो धन अनघ। अब यहाँ पर मुने, ये मुनि शब्द का संबोधन का रूप है और साधो भी यहाँ पर संबुद्धि का प्रयोग है। दोनों जगह संबोधन के बाद में अनघ माने अनघ का आ है, यानी कि यहाँ पर मुने ये पदांत पद है और साधो यह भी पदांत पद है। पदांत पद का मतलब होता है कि जो पूर्व पद है उसका अर्थ स्पष्ट हो और सामने वाला जो उत्तर पद है उसका भी अर्थ स्पष्ट हो। तो यहाँ पर मुने धन अनघ, साधो धन अनघ। अब हम प्रत्याहार के अनुसार यहाँ पर सर्वे करेंगे तो यहाँ पर हमें मुने में ए है, साधु में ए ओ है, यानी कि एंग प्रत्याहार मिल रहा है, एंगोंग, ए ओंग। तो एंग प्रत्याहार हमारे बीच में है और एंग प्रत्याहार के सामने आकार है, अनग का आ है। अनग का अर्थ होता है अग माने पाप, ना अग इति अनग, जहां पाप नहीं है। अर्थात मुनियों के पास, साधुओं के पास उनकी प्रवृत्ति पाप से रहित होती है। हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील, परिग्रह, इन पांच पापों से वे मुनिराज, वे साधु रहित होते हैं। इसलिए हे साधु अनघ, हे मुने अनघ। तो यहाँ पर अनघ में आ है पूर्व में, तो यहाँ पर सामान्यतया हमें सूत्र की प्राप्ति थी एचो यवा यावाहा। एच प्रत्याहार के अंतर्गत ए और ओ आ जाते हैं और एच प्रत्याहार के अंतर्गत ए और ओ होने से हमारे बीच में सूत्र आता है एंगोती पदांतात। यहाँ पर भी एंगो के बाद में अवग्रह खंडाकार का चिन्ह चाहिए जो पीडीएफ फाइल में नहीं है। एंगा अति पदांतात, शर्त सूत्र में ही सब कुछ लिखी है। पदांतात, पद का अंत होना चाहिए और पूर्व में एंगा एंग प्रत्याहार होना चाहिए और सामने अति अर्थात केवल आकार होना चाहिए। तो सूत्र का अर्थ बनता है पदांत में एंग प्रत्याहार के सामने आकार यदि होता है, केवल आकार, तो आकार के होने पर दोनों के स्थान पर एक पूर्व रूप आदेश होता है। पूर्व रूप आदेश का मतलब है जो पूर्व पद है, पूर्व पद में जो वर्ण है और सामने वाले का जो उत्तर पद है, उत्तर पद का जो पूर्व वर्ण है वो सामने पूर्व वाले वर्ण में जाकर मिल जाता है। इसको कहते हैं पूर्व रूप एकादेश। तो एंगा पदांतात अति परतः द्वयो एकः पूर्वो भवति। दोनों के स्थान पर एक पूर्व रूप आदेश होता है। पुनः सूत्र का अर्थ स्पष्ट कर लीजिए कि पूर्व पद के अंत में एंग प्रत्याहार हो, लेकिन वो एंग प्रत्याहार पदांत होना चाहिए, पद के अंत वाला होना चाहिए और उत्तर पद के आदि में केवल आकार होना चाहिए। ऐसे एंग प्रत्याहार के सामने आकार के होने पर आकार जो है वो एंग प्रत्याहार अर्थात पूर्व में जो एंग प्रत्याहार है उस रूप हो जाता है, यानी कि ए और ओ में आकर मिल जाता है। ए और ओ में आकर मिल जाने पर सामान्यतया पहचान रखने के लिए, पहचान बताने के लिए, बालकों को ज्ञान कराने के लिए बाल बोधाय वहां पर अवग्रह खंडाकार एस का चिन्ह निर्धारित कर देते हैं। वो एस का चिन्ह कोई सूत्र के माध्यम से नहीं आता है। प्राय करके पढ़ने वाले छात्र जब पढ़ते हैं तो लगा देते हैं एंगोती पदांतात, एंगोती पदांतात एदोत्परा पदांते लोप मकारा, एंग ए और ओ के बाद में आकार का लोप होता है और अवग्रह का चिन्ह लग जाता है। ऐसा अपने अपने अनुसार वो समझाने की कोशिश करते हैं, पर वास्तविकता ये है कि अवग्रह चिन्ह के लगाने के लिए कोई सूत्र व्याकरण शास्त्र में नहीं है। एक सामान्य व्यवस्था है कि सामान्यतया किसी को ये समझ में आ जाए कि यहाँ पर अवग्रह का चिन्ह लगा हुआ है, इसका मतलब है पूर्व पद से हमें आकार यहाँ पर निकाल के उत्तर पद में पढ़ना है, या अर्थ लगाते समय हमें समझना है कि यहाँ से आ भी निकालना है। तो यहाँ पर मुने धन अनग था तो मुने नग, ऐसे ही साधो धन अनग था तो साधो नग। ये बने बनाए प्रयोग हमारे बीच में रखे हुए हैं, सिद्ध होते हैं। अब आचार्य भगवंत शंका उत्पन्न करते हुए समाधान दे रहे हैं, एंगा इति किम। भाई एंग प्रत्याहार हो ऐसा क्यों कहा? पूर्व पद में एंग प्रत्याहार हो ऐसा क्यों कहा? कहते हैं हमारे पास में स्थिति है दधि धन अत्र, यहाँ पर दद य लिखा हुआ है, दो बार या या लिखा हुआ है, पर दो दो बार या नहीं किया, वो दूसरा वाले या के स्थान पर त्रा है, दधि अत्र। अब यहाँ पर दद्यत्र है तो पूर्व पद में एंग प्रत्याहार नहीं है, परंतु उत्तर पद में आकार तो है, और दधि का भी अर्थ स्वतंत्र है और अत्र का अर्थ भी स्वतंत्र है, यानी कि दोनों पदांत पद हैं, और दोनों पदांत पद होने पर एंगोती पदांतात सूत्र इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ पर एंग प्रत्याहार नहीं है। जब एंग प्रत्याहार नहीं है तो सूत्र लगेगा अची को यण, ई के स्थान पर या आदेश हो जाएगा, शब्द सिद्धि होती है दद्यत्र।
फिर आचार्य भगवंत कहते हैं अत इति किम, सामने अत हो ऐसा क्यों कहा? तो यहाँ पर दृष्टांत रूप में तो कुछ नहीं लिखा है, लेकिन आप लिख सकते हैं मुने ई है, साधो ई है, अर्थात पूर्व पद में एंग प्रत्याहार है और उत्तर पद में अब अपने सामने यहाँ पर तो अनग था, आ था, आकार था, लेकिन यहाँ पर रखा गया ई है, यहाँ पर रखा गया ई है तो जो आकार नहीं है, इसलिए यहाँ पर एंगोती पदांता सूत्र नहीं लगेगा, इतना अपने को ध्यान रखना चाहिए। फिर कौन सा सूत्र लगेगा? तो एचो यवा यावा लगेगा, उससे आए और अब आदेश हो जाएगा। फिर एक सूत्र हमारे बीच में और है, बियो खम वा, या और वा का लोप होता है, पदांत संबंधी व्यवस्था हो, होता भी है नहीं भी होता, तो लोप हो जाने पर मुन इह, साद इह, और यदि यकार और वकार का लोप नहीं होता है तो दूसरा प्रयोग बनेगा मुन इह, साद विह, ऐसे प्रयोग सिद्ध होते हैं। इस प्रकार से आज हमने स्वे को दी अर्थात दीर्घ संधि और एंगोती पदांतात अर्थात पूर्व रूप संधि का अध्ययन किया है। अब आगे हमारे बीच में जो संधि आ रही है वह हमारे बीच में आएगी, वह विषय आपको कातंत्र रूपमाला में देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो ऐसे आने वाला अगला जो सत्र है उस सत्र में हम आगे चर्चा करेंगे आपके बीच में। ये शंभूधन अत्र है, लिखा हुआ भा है, भगवान का भा, लेकिन वास्तविकता में वो मंदिर का माँ है। शंभू समूह धन अत्र, तो यहाँ पर अलग अलग स्थिति हमारे बीच में रहेगी। सम धन उ धन अत्र, सम धन उ धन अत्र, ऐसी स्थिति हमारे बीच में रहेगी जिसकी चर्चा हम आपके बीच अगले सत्र में करेंगे, लेके आएंगे। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, वंदना, सबका यथायोग अभिवादन।